नमस्कार, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे मसाला चाय, वो भी मलाई मार के। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं इसमें कौन कौन सी सामग्री लगेगी। मगर उससे पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने एक बड़ा कप दूध ले लिया, करीब ढाई सौ ग्राम दूध है और चीनी ले लिया, थोड़ी सी दूध की मलाई है और ये हमने लिया है अदरक, लौंग, इलायची और थोड़ी सी काली मिर्च। और उसके बाद हमने चाय पत्ती ले ली है। तो अब चलिए हम बनाना शुरू कर लेते हैं। तो ये हमने गैस पे पैन चढ़ा दिया है और हमने पूरा एक कप दूध उसमें डाल दिया है। ढाई सौ ग्राम दूध है ये। हमने पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है, थोड़ा सा बस हमने ये कप को धुल के ये डाल दिया है बस, क्योंकि मैं, मुझे सिर्फ दो कप चाय बनानी है। और अब ये हम अदरक और इलायची, लौंग और काली मिर्च को हम इसको अच्छे से कूट लेंगे और उसके बाद इसमें हम डालेंगे चाय में। तो दूध हमारा उबलने लगे, अब इसमें हम चीनी डाल दिए। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार यूज करें। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे चाय पत्ती। तो हमने छोटी चम्मच से दो चम्मच हमने चाय पत्ती यूज किया है, बहुत ही छोटा चम्मच है, टीस्पून। तो हमने उसमें दो चम्मच डाल दिया है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हमने अदरक और काली मिर्च ये सब कूट के रखा था मसाला, उसको हम डाल देंगे। और उसके बाद हम अच्छे से इसको उबालेंगे, क्योंकि जब तक चाय खूब अच्छे से उबलती नहीं है तब तक ये पीने में अच्छी नहीं लगती है। तो ये देखिए चाय हमारा उबलने लगा है और इसका हम फ्लेम थोड़ा कम कर देंगे और इसी तरह से हम इसको अच्छे से उबाल लेंगे। तो अब चाय हमारा देखिए उबल गया है और कलर भी अच्छा आ गया है। तो अब हम चाय को छान लेंगे। हमने दो कप ले लिया है और उसमें हम चाय को छान लेंगे। और चाय को छानने के बाद हम इसमें मलाई ऐड करेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट चाय बनती है और रोज़ तो नहीं, लेकिन कभी-कभी पिया जा सकता है, क्योंकि मलाई थोड़ा सेहत के लिए नुकसानदायक होती है आजकल, तो इसलिए हम कभी-कभार ही इसको पी सकते हैं स्वाद के लिए, या कोई आ जाए आपके घर में मेहमान तो उसको आप दे सकते हैं। तो अब हम इसमें एक एक चम्मच मलाई ऊपर से डाल देंगे और बहुत ही बेहतरीन चाय बनती है ये। आप लोग ज़रूर एक बार बनाइएगा और पीजिएगा, उसके बाद हमको बताइएगा कि चाय आपको कैसा लगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।